Hello guys, welcome back again. आज हम डिस्कस करने वाले हैं TYPES OF CORAL REEF, प्रवाल भित्तियों के प्रकार। तीन तरह की प्रवाल भित्तियाँ होती हैं जो हम यहाँ पे देखेंगे। ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। कोरल ब्लीचिंग भी पूछते हैं, साथ में आपको TYPES OF CORAL REEF भी पूछते हैं। सबसे पहली रीफ जिसे हम बोलते हैं barrier रीफ, इसमें देखें सबसे पहले तो यह प्रवाल भित्ति सबसे ज़्यादा बड़ी होती है एवं सबसे अधिक विस्तृत होती है। यह महाद्वीपों के निकट स्थित बड़े निमग्न स्थलों एवं समुद्री चबूतरों पर इसका आधार पाया जाता है। इनकी ढाल सागरी क्षेत्र की ओर ज़्यादा तीव्र होती है। इसका सबसे उत्तम उदाहरण ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी तट के समीप स्थित ग्रेट barrier रीफ है, जो विश्व में सबसे बड़ी अवरोधक प्रभाव डालती है। एग्जाम में आप, डायग्राम में आप देख सकते हैं barrier रीफ बनी हुई है और लेगून का निर्माण भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। दूसरा रीफ का नाम है fringing रीफ, और इस रीफ की विशेषता हम देखें तो इसे तटीय प्रवाल भित्ति कहते हैं। महाद्वीप या द्वीप के किनारों पर बनने वाली प्रवाल भित्तियों को तटीय प्रवाल भित्ति कहते हैं। इनका सागरवर्ती भाग खड़ा एवं तीव्र ढाल वाला होता है, जबकि स्थल की तरफ वाला भाग मंद ढाल वाला होता है। इस प्रकार की प्रवाल भित्तियों का धरातल असमतल एवं असमान होता है। स्थल के मुख्य भाग तथा प्रवाल भित्ति के मध्य छिछले लैगून का विकास होता है, जिसे वोट चैनल कहते हैं। सकाऊ द्वीप समूह, दक्षिणी फ्लोरिडा तट, मलेशिया के द्वीपों के सहारे तटीय प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। आप डायग्राम में fringing रीफ देख सकते हैं और यहाँ साइड में आप इसका, अ, निर्माण होते हुए देख सकते हैं। अगला आ जाता है हमारा एटोल्स प्रवाल भित्ति, जिसे हम बोलते हैं वलयाकार प्रवाल भित्ति। इस भित्ति का आकार घोड़े की नाल अथवा अंगूठी के समान, अ, प्रकार वलयाकार आकार का होता है। इस स्थिति के मध्य में छिछली लैगून झील पाई जाती है। किसी जलमग्न पठार के ऊपर गोलाकार या अंडाकार रूप में अथवा किसी द्वीप के चारों ओर इनका विकास होता है, वलयाकार रूप से इनका विकास होता है। यह वलयाकार भित्ति समुद्र की सतह से ऊपर होती है तथा इनका कोई ना कोई भाग अवश्य खुला होता है, परंतु यह सागर तट से सैकड़ों मीटर दूर स्थित होते हैं। प्रशांत महासागर में फिजी अटोल, फुनाफुटी अटोल अत्यंत प्रसिद्ध उदाहरण हैं वलयाकार प्रवाल भित्ति के। डायग्राम में आप अटोल्स प्रवाल भित्ति देख सकते हैं, किस तरह से इसका निर्माण हुआ है ये भी आप देख सकते हैं। साइड में छह, जो छिछली लैगून झील पाई जा रही है उसे भी यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं। ये हो गई हैं आपकी प्रवाल भित्तियाँ। आगे हम और भी कई ज्योग्राफी के टॉपिक को लेके डिस्कस करेंगे, तब तक लेते हैं विदा, धन्यवाद।